हेलो एवरीवन, अपनी पिछली क्लास में हमने व्यक्तिगत संपर्क विधियों के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ते हैं समूह संपर्क विधि यानी ग्रुप कॉन्टैक्ट मेथड्स, जो प्रसार और संचार की संपर्क विधियों के अंतर्गत आने वाली दूसरी विधि है, इसके बारे में। समूह संपर्क विधियाँ या ग्रुप कॉन्टैक्ट अप्रोचेस, ये वो विधियाँ हैं जिनमें दो या दो से अधिक व्यक्तियों से संपर्क किया जाता है और इस समूह में सामान्यतया दो से लेकर के तीस लोगों को सम्मिलित किया जाता है। साथ ही यह भी ध्यान रखा जाता है कि इस समूह के अंदर जो भी लोग सम्मिलित किए गए हैं उनकी सोच और उनका दृष्टिकोण लगभग एक जैसा ही हो। उनमें जाति, वर्ग, धर्म, संप्रदाय और समुदाय के अलग-अलग समुदायों के लोग भी सम्मिलित हो सकते हैं, लेकिन उनकी रुचियाँ और दृष्टिकोण एक जैसे होने चाहिए। सभी को विचार विमर्श करने का, आपस में बातचीत करने का, डिस्कशन करने का, सीखने का, पूछने का, जानने का समान अवसर प्रदान किया जाता है। सभी प्रकार के प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग्स, विधि प्रदर्शन या परिणाम प्रदर्शन, डेमोन्स्ट्रेशंस, गोष्ठियाँ या मीटिंग्स, सेमिनार, वार्ताएं, ये सभी समूह संपर्क के अंतर्गत ही आते हैं। इसमें ग्रामीण लोग अपनी समस्याओं को विषय विशेषज्ञों के समक्ष रखते हैं और उनसे समाधान प्राप्त करते हैं। तो बहुत सारे डिस्कशंस के द्वारा, आपसी बातचीत के द्वारा भी समस्याओं के समाधान हो जाते हैं, क्योंकि हर एक व्यक्ति के अपने अपने अनुभव होते हैं, किसी भी एक पर्टिकुलर विषय से संबंधित अलग-अलग उनकी जानकारी होती है। तो बहुत सारे व्यक्तियों की अलग-अलग जानकारियाँ, उनके अलग-अलग अनुभव एक दूसरे के साथ में जब शेयर किए जाते हैं, एक दूसरे के साथ में जब डिस्कस किए जाते हैं, तो इस स्थिति में बहुत सारे लोगों की समस्याएँ आपसी बातचीत से या डिस्कशन से ही उनका समाधान हो जाता है, समाधान किया जाना संभव होता है। कई संसाधनों के बारे में जानकारी मिलती है, कई लोगों के उनके अनुभवों से, उनके अपने काम करने के तरीकों से या उनके ज्ञान से सभी का लाभ, लाभार्जन होता है या सभी लोग लाभान्वित होते हैं। तो बहुत सारी ऐसी समस्याएँ होती हैं जिनका समाधान आपस में चर्चा करके किया जा सकता है। साथ ही साथ इन विधियों में विषय विशेषज्ञों को भी साथ में ले लिया जाता है, जिससे कुछ विशिष्ट समस्याओं का जिनका समाधान आपसी बातचीत के द्वारा या ग्रामीण समुदाय के आपसी इंटरेक्शन के द्वारा अगर नहीं हो पा रहा है, तो विषय विशेषज्ञों के साथ में बातचीत करके, उनके साथ में डिस्कशंस करके और समस्याओं का समाधान प्राप्त किया जा सकता है और जीवन स्तर को सुधारा जा सकता है। समूह संपर्क विधियों के उद्देश्य होते हैं कि जो बहुत सारी समस्याएँ कई लोगों की कॉमन हैं, उनकी जीवनचर्या में, उनके दृष्टिकोण के हिसाब से बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, जीवन स्तर सही नहीं हो पा रहा है, तो आपसी चर्चा के द्वारा एक दूसरे के साथ सामाजिक समरसता बनाए हुए, एक दूसरे के साथ उनके संपर्क बढ़ाते हुए समस्याओं का समाधान किया जाए और उनको एक सामान्य उद्देश्य की तरफ लेकर के जाया जाए, जिसमें सिर्फ अपना व्यक्तिगत ही नहीं बल्कि पूरे समाज का, पूरे समुदाय का उत्थान हो, उनका जीवन स्तर सुधारा जा सके, आर्थिक और सामाजिक विकास पूरे ग्रामीण समुदाय का ही किया जा सके, जो जाति या धर्म से परे हो। इस तरह के उद्देश्यों को लेकर के सामूहिक संपर्क किया जाता है। सामूहिक संपर्क के बहुत सारे लाभ हैं, जिनमें कम से कम समय में अधिक लोगों से संपर्क स्थापित कर उन्हें प्रभावित किया जाना और उनको सीखने के प्रति उनकी ललक उत्पन्न करना है। क्योंकि एक साथ हम बहुत सारे लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं और उनसे एक साथ ही संपर्क स्थापित किया जा रहा है, तो इसमें बहुत सारे लोगों को कम समय और कम धन खर्च करके, कम एनर्जी कंज्यूम करते हुए उनको अपने कार्यक्रमों के बारे में जानकारी दी जा सकती है। उनको जिस भी उद्देश्य के लिए हम विचारों में परिवर्तन करना चाहते हैं, उनके दृष्टिकोण में, उनके काम करने के तरीकों में, तो इस उद्देश्य की प्राप्ति की जा सकती है। साथ ही बहुत सारे लोगों को एक साथ एक दूसरे के साथ एक दूसरे के ज्ञान का लाभ उठाने और एक दूसरे से सीखने के लिए भी प्रेरित किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें क्योंकि सभी लोगों को बोलने के समान अवसर दिए जा रहे हैं, अपने अपने अनुभवों को शेयर करने के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी है, सभी को प्रश्न पूछने का, सीखने का और कार्यक्रम में भाग लेने का समान अवसर दिया जाता है। इसीलिए इसमें कोई भी दुराव और छुपाव की बात नहीं है, जैसा कि व्यक्तिगत संपर्क में होता है। तो इससे कार्यक्रम में जो भी लोग भाग ले रहे हैं उनमें आपस में द्वेष की या भेदभाव की भावना नहीं आ पाती और इसीलिए वो कार्यक्रम में सहयोग करते हैं, ना कि कार्यक्रम का विरोध करते हैं, कार्यक्रम में किसी तरह की समस्याएँ या अड़चनें उत्पन्न नहीं करते हैं। सामूहिक संपर्क में सभी लोग अपनी समस्याओं के बारे में चर्चा करते हैं, बातचीत करते हैं और इसके माध्यम से, एक दूसरे के संपर्क के माध्यम से वो उन समस्याओं का समाधान भी हाथों हाथ प्राप्त कर लेते हैं। इसीलिए इसमें किसी पर्टिकुलर ग्रुप के लोगों की सभी की समस्याओं, उनकी आवश्यकताओं, रुचियों और उनके जो भी उपलब्ध संसाधन हैं उनके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त हो जाती है प्रसार कार्यकर्ता को। और इसीलिए जो समस्याएँ जितनी ज़्यादा प्रभावी हैं उनको प्राथमिकताओं के आधार पर कार्यक्रमों में सम्मिलित किया जा सकता है। जिस भी तरह का कार्यक्रम है, आगे जो भी कार्यक्रम प्लान किया जा रहा है, उसको अधिकांश लोगों की समस्याओं पर आधारित किया जा सकता है या वो समस्याएँ जिनको प्रायोरिटी पर रखना है, उनसे संबंधित कार्यक्रमों को पहले आयोजित किया जा सकता है। समूह संपर्क के द्वारा कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए समूह के सभी लोगों का समर्थन प्राप्त हो जाता है। लोग अपने अपने जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हैं, क्योंकि सामूहिक कार्यक्रम है तो वो उसको अपना कार्यक्रम समझकर एक दूसरे के साथ मिलजुल करके काम करते हैं। उनको जो भी दायित्व दिए जाते हैं कार्यक्रम संबंधी या प्रसार कार्यक्रम से संबंधित, वो सभी कार्य अपने अपने दायित्वों को बहुत लगन से, निष्ठा से पूरा करते हैं, ताकि समूह में उनका अच्छा स्थान बना रहे या लोगों में उनकी इमेज अच्छी बनी रहे। तो इस तरीके से कार्यक्रम के सफल होने की संभावनाएँ काफ़ी बढ़ जाती हैं। लेकिन इसके साथ साथ ही प्रसार कार्यक्रमों की या समूह संपर्क की अपनी कुछ सीमाएँ भी हैं। जैसे कई बार लोगों के विचार पूरी तरह एक से नहीं होते, किसी भी एक कार्यक्रम पर, एक समस्या पर लोगों की बहुत सारी राय या मत हो सकते हैं। मतभेद होने की स्थिति में, विचारों में अंतर होने की स्थिति में विरोध भी उत्पन्न हो जाता है। कई बार समूह में भी कई छोटे छोटे ग्रुप्स बन जाते हैं जो आपस में टकराव करते हैं या ऐसी टकराव की स्थितियाँ आ जाती हैं कि किसी एक निष्कर्ष पर पहुँचना या सही समाधान को ढूंढना संभव नहीं रह पाता। तो ऐसी स्थिति में कार्यक्रम के क्रियान्वयन में काफ़ी संकट उत्पन्न हो जाता है, काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और जिस उद्देश्य को लेकर के हम कार्यक्रम कर रहे हैं वो उद्देश्य पूरा होना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। समूह में कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग संकोची स्वभाव के होते हैं और सबके सामने अपनी समस्याओं को या अपनी व्यक्तिगत बातों को रखने में हिचकिचाते हैं। ऐसे में ना तो वो अपने विचारों को खुले रूप से प्रकट कर पाते हैं, ना ही अपनी समस्याओं को, अपनी रुचियों को बता पाते हैं और उनकी समस्याओं का समाधान होने से रह जाता है। कई बार ऐसा होता है कि लोगों की आवश्यकताओं से संबंधित कार्यक्रम है, लेकिन फिर भी कुछ लोग या कुछ समूह कार्यक्रम को स्वीकार नहीं करते हैं। इसमें उनके व्यक्तिगत कारण भी हो सकते हैं या और किसी प्रकार के राजनीतिक या विद्वेष संबंधी कारण भी हो सकते हैं। तो उन कार्यक्रमों को जिन्हें प्राथमिकता दी जानी चाहिए, वो सही तरह से कार्यक्रमों का नियोजन नहीं कर पाते या आयोजन नहीं कर पाते। उनको अच्छे कार्यक्रमों को भी अस्वीकृत कर दिया जाता है, उनके बारे में नेगेटिव विचारधाराएँ, नकारात्मकता उत्पन्न कर दी जाती है और इसकी वजह से कार्यक्रम अगर एक बार हो भी गया है तो दोबारा होना संभव नहीं होता या फिर कार्यक्रम का एक बार भी एग्जीक्यूशन नहीं किया जा सकता। ऐसे में ज़रूरी कार्यक्रम भी या ज़रूरी जो भी काम है उन्हें करना भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। समूह संपर्क को प्रभावी बनाने के लिए वो पूरा इफ़ेक्टिव रहे, जिस उद्देश्य से किया जा रहा है उस उद्देश्य की अच्छी तरह से पूर्ति कर सके, लक्ष्यों को प्राप्त कर सके, इसके लिए कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सबसे पहली चीज़ है, समूह संपर्क के लिए कम से कम एक सप्ताह पहले लोगों की बैठक या उनको सूचना अवश्य दे दी जानी चाहिए और उसमें ये बताया जाए कि किस स्थान पर ये कार्यक्रम होगा, कहाँ बैठक होगी, किस समय, किस स्थान पर और किस दिनांक को। ये सूचना कम से कम एक सप्ताह पहले सभी पार्टिसिपेंट्स को मिल जानी चाहिए। लोगों की आवश्यकताएँ, उनकी स्थानीय समस्याएँ और कौन-कौन से संसाधन उनके पास उपलब्ध हैं, इस सब की जानकारी प्राप्त करके ही प्रसार कार्यकर्ता को कार्यक्रम के लिए या बैठक के लिए स्थान और दिनांक निर्धारित करना चाहिए। बैठक में ये कोशिश की जानी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उपस्थित रहें और साथ ही वो सक्रिय रूप से भागीदार हों, पूरी चर्चा में, वार्ता में भाग लें। इस तरह की बैठक की या समूह संपर्क के लिए व्यवस्था जो होनी चाहिए, बैठक व्यवस्था, वो राउंड टेबल की तरह से होनी चाहिए, एक गोल मेज की तरह से होनी चाहिए जिसमें सभी लोग एक दूसरे को देख सकें, एक दूसरे से फेस टू फेस इंटरेक्ट कर सकें। विचार विमर्श जब चल रहा हो तो उस समय पर प्रसार कार्यकर्ता को अपना व्यक्तिगत विचार या मत प्रदर्शित नहीं करना चाहिए, बल्कि किसी भी समस्या पर, किसी भी बिंदु या किसी भी विषय पर लोगों के क्या विचार हैं, उनको विचारों को आने का मौका देना चाहिए या लोगों को अपने विचारों को प्रकट करने का मौका देना चाहिए ताकि उनकी सोच और उनके दृष्टिकोण से वो अवगत हो सके। जिन लोगों में नेतृत्व का गुण हो उनको सर्वसम्मति से नेता बनाना चाहिए और फिर उनको नेतृत्व की का काम सौंपना चाहिए, उनके ऊपर नेतृत्व का दायित्व देना चाहिए, जिससे कार्यक्रम के क्रियान्वयन में सहायता मिले, सहयोग मिले और कार्यक्रम अच्छी तरीके से चल सके। जो भी वार्ताएँ की जा रही हैं वो बहुत ही मित्रतापूर्ण और सौहार्दपूर्ण वातावरण में शुरू हों, चलें और अंत भी अच्छा होना चाहिए। किसी भी तरह का कोई लड़ाई झगड़ा, तनाव, दबाव या कटुता इस तरह के कार्यक्रमों में नहीं आनी चाहिए।
कार्यक्रम की जो भी प्लानिंग हो, उसकी जो भी रूपरेखा तैयार करनी हो, वो सभी लोगों की स्वीकृति मिलने के बाद ही करनी चाहिए, उससे पहले नहीं करनी चाहिए। और जब भी पूरी प्लानिंग की जाए, किसी भी कार्यक्रम की आउटलाइन या रूपरेखा तैयार की जाए, तो जितने भी लोग समूह में हैं उन सभी को उनकी रुचियों और उनके उपलब्ध संसाधनों के आधार पर उनके कोई दायित्व सौंप देने चाहिए ताकि सभी लोग कार्यक्रम में सक्रिय रूप से भागीदारी कर सकें। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए यदि समूह संपर्क किया जाएगा तो बहुत ही कम समय, श्रम और शक्ति के व्यय के द्वारा भी कार्यक्रम को, जो प्रसार शिक्षण है या प्रसार कार्यक्रम है, उनको बहुत अधिक प्रभावी ढंग से क्रियान्वित किया जा सकता है, अपने उद्देश्यों की प्राप्ति अच्छे से की जा सकती है।